Good morning kids. Today we have to start chapter 4 for Hindi grammar class 1. शब्द चैप्टर नेम is शब्द और वाक्य वर्ड एंड सेंटेंस हम स्टार्ट करेंगे, जानेंगे कि वर्ड और सेंटेंस क्या है और उसके बारे वो कैसे बनते हैं। शब्द और शब्दों से वाक्य बनते हैं, वर्ण से शब्द बनते हैं बच्चों, और फिर शब्दों से वाक्य बनाए जाते हैं। हम इसको समझेंगे कि कैसे हम मिला बना बना वर्ण यूज़ करके शब्द बनाते हैं और वर्ण शब्दों से कैसे हम वाक्य बनाते हैं। Now let's let's start. वर्णमाला के वर्णों को मिलाकर शब्द बनाए जाते हैं। वर्णमाला जो ये सब वर्ण है, वर्णमाला क्या होता है? क, की, क, ख, ग, घ, घ, मतलब जो भी है, अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ये सब क्या है? वर्ण, जिससे हम शब्द बनाते हैं। हम ओलम पढ़ते हैं, जो हम अ, आ, ई क्या होता है? ओलम, जो हम समझते हैं। स्वर और व्यंजन जिनसे बनते हैं, इसी तरह से हम वर्ण बनाते हैं। और वर्ण कैसे होते हैं? वर्णमाला ही वर्णों को जोड़ जोड़ के वर्णमाला बना के उनको शब्द बनाते हैं हम। वर्णमाला के वर्णों को मिलाकर शब्द बनाए जाते हैं। हर शब्द का कोई ना कोई अर्थ होता है। हर शब्द का कोई ना कोई अर्थ होता है। जैसे कमल, ये क्या हुआ? शब्द। जैसे वर्णों को मिला के क्या बना? क म ल, कमल। अब ये क्या है? क ल म, कलम। यहाँ बना हुआ पेन, पेन को क्या बोलते हैं हिंदी में? क ल म, कलम। ल कम, क्या ये कुछ ही क्वेश्चन मार्क, क्योंकि ये कुछ नहीं है। ये आपको, आप इसका मतलब समझ पा रहे हो ना ये कमल है ना ही ये कलम है, तो ये क्या है? ये रॉन्ग वर्ण है। आप ऐसे भी नहीं बना सकते वर्णों से, आप कुछ भी ये नहीं है, आप सही मेल से ही शब्द बना सकते हैं। वर्णों के सही मेल से ही शब्द बनते हैं। अब ये क्या हो गया? ये गलत हो गया, यानी कि रॉन्ग। जो कोई भी शब्द, इसका कोई मीनिंग नहीं है, तो बिना अर्थ वाले शब्द बेकार होते हैं, उनका कोई मतलब नहीं होता है। लकम का कोई अर्थ नहीं है, इसलिए शब्द बनाते समय सही वर्णों का सही जगह प्रयोग होना चाहिए और ये बहुत ज़रूरी है। आओ देखें शब्द कैसे बनते हैं। जैसे ये आप देख रहे हो बच्चों, सब लोग ये यूज़ करते, घर में बनाते हैं, सब सब्जी बनती है तो सर्दियों में, गर्मी में हम लोग यूज़ करते हैं इसका, सर्दी में बहुत टेस्टी लगता है सबको। मटर मटर, म ट र मटर। देखिए जो ये है, ये आपको यहाँ फिल करना है। फिर ये क्या है? ये है भ व न भवन, जो घर है ये, इसको भवन भी बोलते हैं। फिर यहाँ पे एक मटके जैसा बना हुआ है कलश, तो इसमें क्या शब्द बनेगा? आप इसको बनाओगे, लिखोगे देखो बच्चों ऑलरेडी यहाँ पे मटर लिखा हुआ है तो इसका सामने इसका मटर हो गया। फिर यहाँ पे हम क्या करेंगे फिर? भ, व, न, भवन, यानी कि घर को हम लोग क्या बोलते हैं? भवन। फिर ये आप देख रहे हो क्या बनाया हुआ है? तो क, ल, श, शलगम वाला शाह है, कलश। फिर यहाँ पे क्या है? ये एक बॉटल जैसे इसको क्या बोलेंगे हिंदी में? थ, र, म, स, थर्मस। फिर आप क्या करोगे, जो ये वर्ण लिखे, जैसे मटर यहाँ पे नीचे लिखा है बॉक्स में, इसी तरह से इन सबको भी आप अपने बॉक्स में कंप्लीट करोगे, जो मैंने सिर्फ जो जो ये हमने फिल किया हुआ है डैश में, वो आपको इसमें बॉक्स में फिल करना है। फिर यहाँ पर कुछ वर्ण गलती से उलट पुलट गए हैं, आओ उन्हें सही जगह पर लगाकर शब्द बनाएं। न च अ क, कुछ हुआ नहीं, तो ये क्या बनेगा बच्चों, इसको क्या बोलेंगे? आ च क न, जो यहाँ पे क्या बन जाएगा, इनको सही मेल बनाएंगे तो आ च क न, अचकन मीन्स कपड़ा, जो कुर्ता जो हम कुछ पहनते हैं उसको कपड़े को क्या बोलते हैं? अचकन। र द ब ग, कुछ हुआ नहीं, तो क्या बनेगा? बरगद। बरगद का पेड़ होता है ना, अभी पूजा आई थी बरगद की, तो उसमें आप लोग बरगद, मम्मी लोग ने बरगद, बरगद की पूजा में पूजा की थी जाके ना। फिर ग श म ल, क्या होगा? श ल ग म, तो हम क्या करेंगे, पहले श को लिखेंगे, श ल ग म, शलगम। फिर अ र ग ज, क्या बनेगा? अ ज ग र, बहुत डर लगता है ना अजगर से, अ ज ग र, ये हो गया सही शब्द। और जो उलट पुलट के थे उनको हमने सही करके सही क्रम में लगा के और उनको सही शब्द उनके बना दिए। अब वाक्य, शब्दों के सही मेल से वाक्य बनते हैं। शब्दों के सही, ये क्या है, शब्द तो ये भी हैं, लेकिन क्या ये इनके सही मेल से कुछ वाक्य बनेंगे? शब्दों के ये शब्द हैं, ये वर्ण हैं, जो वर्णों के सही मेल से जैसे शब्द बनते हैं वैसे ही शब्दों के सही मेल से वाक्य बनते हैं। शब्दों के सही मेल से वाक्य बनते हैं। हम आपस में कई तरह के वाक्य बोलते बोलते हैं, जैसे मैं स्कूल जा रहा हूँ। वाक्य बनाते समय शब्दों का सही जगह का पर प्रयोग करना आवश्यक है। जैसे मैं हूँ जाता घर, ये गलत हुआ। मैं घर जा रहा हूँ, ये है सही वर्ण। आप क्या करेंगे इसको, इस वाक्य में शब्द तो सही है लेकिन उनका प्रयोग सही जगह पर नहीं किया गया है, इसलिए यह वाक्य गलत है। सही वाक्य क्या है? मैं घर जाता हूँ। इसमें जाता है तो यहाँ पे जाता, मैं घर जाता हूँ।
आओ देखें वाक्य कैसे बनते हैं। रमन प्लस खाना प्लस खाता प्लस है। अब क्या करें? रमन खाना खाता है। क्या शब्द बना? शब्दों से क्या बना? वाक्य रमन खाना खाता है। बच्चे खेल रहे हैं। बच्चे प्लस खेल प्लस रहे प्लस हैं। बच्चे खेल रहे हैं। इसी तरह से देखो मछली मछली प्लस तालाब प्लस मी प्लस तैर प्लस रही प्लस है। मछली तालाब में तैर रही है। ये शब्दों से वाक्य बने हैं जो सही हैं, जिनको बोलने में भी हमें अच्छा लग रहा है और जो शब्द हमको कंफर्टेबल है कि ईज़िली हमको कॉन्फिडेंस भी आ रहा है कि ये शब्द सही है। बट इसको बोलने में क्या आपके अंदर कॉन्फिडेंस आया? मैं जा हूँ जाता घर, नहीं, अटपटा सा लगाना। इसी तरह से जब तक सही शब्दों को प्रयोग नहीं करेंगे, सही शब्दों से जब तक आप शब्द वाक्य नहीं बनाएँगे, आपको समझ में वो वाक्य पूरा नहीं होगा। आओ दोहराएँ। तो बच्चों, आपने सीखा कि वर्णों से बने शब्द और शब्दों से बने वाक्य, यही तो भाषा का खेल है। आओ करें, नीचे दिए गए शब्दों को सही क्रम में लगाकर वाक्य बनाइए। रही पतंग है उड़। क्या होगा? मैं एक लिख के देती हूँ, बाकी आप खुद फील करोगे। पतंग उड़ पतंग उड़ रही है। तो आप इसको फिल करोगे प तंग उड़ रही है। ये हुआ सही शब्द, ठीक है। तो आप इसको आप करो, जाता है बाजार मदन। कैसे होगा? इसको आप सही क्रम में लिखोगे। थी कल बंद पाठशाला, क्या ये सही है? नहीं, इसको आप, ये रॉन्ग है, आपको इसको सही क्रम में लिखोगे। चमकता आसमान है सूरज में, रॉन्ग। गाय देती दूध है, ये भी गलत है। मैं जाऊंगा विद्यालय कल। इन सबको आपको सही क्रम में लिखना है और अपनी बुक को फिल करना है। नीचे कुछ शब्द आपस में मिल गए हैं, आओ हम उन्हें अलग अलग करके कुछ रोचक वाक्य बनाएं। मिठाई, अच्छा, रही, खेल, पतंग, खाना, लगता, उड़ा, मीना, रहा, गाना, गीत, पढ़ती, मदन, है, को, श्याम, पढ़। आप इसको भी अपने आप से फिल करोगे और अगर आपको ये समझ में नहीं आ रहा है तो फिर मैं इसको कल आप लोग के क्लास वर्क में कंप्लीट करवाऊंगी और आप लोग तब मैं मैच करता हूँ, आप लोग मैच कर लेना कि ये सही है कि नहीं है। आप लोग खुद कंप्लीट करोगे। ओके चिल्ड्रंस, ये आप लोगों का क्लास वर्क है और ये भी आप लोगों का क्लास वर्क है। आप इसको इसमें अपनी बुक में ही कंप्लीट करना है।
कल आपको क्लास वर्क में आपको मिलेगा, ये अपनी वीडियो में आप देख सकते हो। उसके बाद आपने इसमें फिल करना है। आपको इसमें से बहुत अच्छे अच्छे शब्द बनाने हैं। मिठाई क्या है? मिठाई से क्या बनेगा? मिठाई मुझे बहुत अच्छी लगती है, मिठाई बहुत मीठा होता है, मीठी होती है, अच्छा वो बहुत अच्छी अच्छा है। मैं यहाँ खेल रही हूँ, मैं खेलने जा रही हूँ, खेल मुझे पसंद है। इस तरह से कुछ भी वाक्य बना सकते हैं, ठीक है। Okay childrens, bye bye, thank you.